नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम doctor anupam ghosh है। मैं एक diabetes coach हूं और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से एक नए वीडियो में, एक नए Food Review में। और आज हम रिव्यू करेंगे काला जामुन का। आप देखिए मेरे पास दो काला जामुन है, इसको मैंने मेजर भी कर लिया था। एक काला जामुन जो है वो 50 ग्राम के आसपास है, तो दोनों मिला के आप कह सकते हैं 100 ग्राम का काला जामुन है। दो काला जामुन जिसका मेजरमेंट मैंने किया था 100 ग्राम के आसपास है, ठीक है। इसका रिव्यू करेंगे, इसको खा के मैं चेक करूँगा अपना ब्लड शुगर दो घंटे बाद कितना आता है। और मैं आप लोग को बता दूं कि एक समोसे का वीडियो मैंने बनाया था, शायद आप लोगों ने ऑलरेडी देख लिया है। आज सुबह ही मैंने दो समोसे खा के वीडियो बनाया था, तो आपने देखा था दो समोसे खा के मेरा शुगर लेवल कितना बढ़ा था। उसके बाद मैंने अपनी लंच करी थी, चावल खाया था मैंने बहुत सारे, ठीक है। और मेरे ख्याल से अभी तकरीबन तीन घंटे के आसपास हो गया है। चावल और मछली खाया था, थोड़ा बहुत सब्जी खाया था। तीन घंटा हो चुका है, ठीक है। अभी टाइम देखते हैं क्या हो रहा है। टाइम जो है अभी पाँच बज के अड़तीस मिनट, आप देख सकते हैं पाँच बज के अड़तीस मिनट हो रहा है अभी। और सबसे पहले मैं अपनी ब्लड शुगर चेक करूंगा। और ये जो ब्लड शुगर मैं चेक करूंगा ये ना ही फास्टिंग ब्लड शुगर है, ना ही पीपी ब्लड शुगर है, इसको बोलते हैं रैंडम ब्लड शुगर, ठीक है। तो सबसे पहले चेक करने के पहले अगर आप प्रिक करना है, सर्दी का मौसम है, तो हाथ को सबसे पहले इस तरह से गर्म कर लीजिए। अगर आप हाथ को गर्म नहीं करेंगे तो खून निकलना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, खून निकलेगा नहीं, आप बार-बार प्रिक करते रहेंगे, ठीक है। तो इसीलिए पहले हाथ को ऐसे गर्म करिए। और दूसरी ट्रिक जो है और टिप भी कह सकते हैं वो है कि लैंसेट हमेशा नया इस्तेमाल करिए, न्यू लैंसेट होने चाहिए। जितनी बार प्रिक करेंगे उतनी बार लैंसेट नया होना चाहिए, तभी आपका एक ही बार में खून जो है वो निकल जाएगा, ठीक है। ये देखिए, उसके पहले हम एक स्ट्रिप लगा लेते हैं। पहले एक स्ट्रिप लगा के ग्लूकोमीटर को तैयार कर लेते हैं। और ये देखिए, ये ग्लूकोमीटर जो है बिल्कुल तैयार है, ठीक है ना। इस चैनल में ही आपको इस तरह के सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मिलेंगे। तो अगर आप लोग चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर देना यार। लाइक करने से हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है और वीडियोस बनाने का, ठीक है। ग्लूकोमीटर रेडी है, हाथ को थोड़ा सा मैं और गर्म कर लेता हूँ, ठीक है। ऐसे करिए, हाथ जब थोड़ा गर्म हो जाएगा एक ही प्रिक में आपका खून निकल जाएगा, ठीक है। अब देखिए एक ही प्रिक में खून निकल गया, ठीक है। और ये काउंटडाउन शुरू।
तो अभी आप देख सकते हैं तीन घंटे बाद रैंडम ब्लड शुगर जो है मेरा 97 आया है, ठीक है। तीन घंटे बाद रैंडम ब्लड शुगर 97 आया है। और मैंने चावल खाया था काफ़ी, 250 ग्राम के आसपास चावल भी खाया था, फ़िश भी खाया था और थोड़ा बहुत सब्जी भी खाया था। आप देख लीजिए, सुबह में मैंने दो समोसे खाए थे, ठीक है। ये मेरा रैंडम ब्लड शुगर है, इसलिए मैं बार-बार आप लोग को कहता हूँ कि एक रीडिंग सब कुछ नहीं बताता है, ठीक है। एक रीडिंग से कोई पता नहीं चलता है। टाइम इन रेंज बहुत इंपॉर्टेंट है। 70 से लेके 180 तक अगर आपका ब्लड शुगर रहता है पूरे 24 घंटे में तो आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपने देखा था दो समोसे खाने के बाद मेरा 181 आया था, लेकिन अभी रैंडम ब्लड शुगर 97 है, 100 के नीचे है, ठीक है। तो अभी हम खाएंगे दो काला जामुन, और ये काला जामुन मैंने ख़रीदा नहीं है, मेरे पड़ोसी ने देके गए थे कल, तो हमने कहा कि इसको खा लेंगे और साथ ही साथ एक एक्सपेरिमेंट भी हो जाएगा। लेकिन आप लोगों को नहीं खाना चाहिए, अगर आपको शुगर है तो ये खाने से आपकी शुगर बढ़ेगी। लेकिन अगर आप एक्सपेरिमेंट करके देखना चाहते हैं तो बिल्कुल देखिए। मैं कोई दवाई नहीं खाता हूँ, ना आयुर्वेदिक और ना ही एलोपैथिक दवाई। और अगर आप लोग भी चेक करना चाहते हैं तो काला जामुन खा के या गुलाब जामुन भी खा सकते हैं, खा के आपकी शुगर लेवल कितना आता है, तो बिना किसी दवाई के, चाहे वो एलोपैथी हो चाहे आयुर्वेदिक हो, खा के टेस्ट करके देखिए। कमेंट में ज़रूर बताना, मुझे आपका कमेंट का इंतज़ार रहेगा। फ़िलहाल तो मैं काला जामुन एंजॉय करता हूँ।
The ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest.
तो दोस्तों मैंने दो काला जामुन खा लिया है, ठीक है। आप गुलाब जामुन खा के भी देख सकते हैं। और फ़िलहाल जो टाइम हो रहा है वो है पाँच बज के पैंतालीस मिनट। पाँच बज के पैंतालीस मिनट अभी टाइम हो रहा है, ठीक है। छः सात, सात पैंतालीस को मैं अपना ब्लड शुगर चेक करूंगा। इस बीच में कुछ भी नहीं खाऊंगा और एग्जैक्टली दो घंटे बाद मैं फिर से शुगर लेवल चेक करके देखूंगा मेरा शुगर लेवल कितना बढ़ता है दो काला जामुन खा के। तो मैं मिलता हूं आप लोगों से दो घंटे बाद।
तो दोस्तों एग्जैक्टली दो घंटा हो चुका है मुझे दो काला जामुन खाए हुए। आइए टाइम देखते हैं अभी। अब टाइम देख लीजिए, सात बज के छियालीस मिनट, सात बज के छियालीस मिनट एग्जैक्टली दो घंटा हो चुका है, ठीक है ना। और अभी मैं अपना दोबारा से टेस्ट करता हूँ और देखूँगा मेरा शुगर लेवल बढ़ता है या घटता है। काफ़ी लोग कहते हैं सर आप बार बार इतना प्रिक कर रहे हैं, इतने वीडियोस बना रहे हैं, आपको दर्द नहीं होता है? बिल्कुल दर्द होता है और मैं ये आप लोगों के लिए कर रहा हूँ। अगर मेरी ये वीडियो बनाने से आपकी डायबिटीज़ ठीक हो सकती है, अगर आप अपने डायबिटीज़ रिवर्स कर पाएंगे तो ये दर्द भी मुझे मंजूर है। ये सारा चीज़ मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि आप लोग को दिखा सकूँ। जब भी आप हाई कार्ब फूड खाएंगे आपकी शुगर लेवल बढ़ेगी और डायबिटीज़ होने का कारण भी यही है। डायबिटीज़ इसी कारण होता है जब आप बहुत ज़्यादा हाई कार्ब फूड खाते हैं, इसी के कारण आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस होता है, इसी के कारण आपको प्री डायबिटीज़ होता है। और मैं लगातार काफ़ी टाइम से हाई कार्ब डाइट ले रहा हूँ, कई महीनों से ले रहा हूँ इनफैक्ट। और मैं देखना चाहता था कि मेरी बॉडी कैसे रिएक्ट करती है और मुझे लगता है कि मुझे भी इंसुलिन रेजिस्टेंस या प्री डायबिटीज़ हो गया है। कैसे पता चलेगा? फास्टिंग इंसुलिन चेक करके और H B one C check करके। बहुत जल्दी वो भी चेक करके आप लोग को बता देंगे, टेंशन मत करिए, ठीक है। कुछ समय और वेट करिए, वो भी फास्टिंग इंसुलिन और एच बी वन सी दोनों करके आप लोग को बता दूंगा कि मेरे करंट स्टेट क्या है। और मुझे लगता है कि मेरी फास्टिंग इंसुलिन भी ज़्यादा हो सकता है और हो सकता है कि एच बी वन सी भी बढ़ गया हो, ठीक है, क्योंकि मैं बहुत टाइम से हाई कार्ब डाइट खा रहा हूँ और आप लोग को बार-बार ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इस तरह का खाना ना खाएं। अगर आप इस तरह के खाने खाते हैं तो मेरा भी शुगर लेवल बढ़ता है, किसी का भी बढ़ेगा। और अगर आपको डायबिटीज़ है तो आपका तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, साथ ही साथ आप डायबिटीज़ कभी रिवर्स नहीं कर पाएंगे, ठीक है। आइए चेक करके देखते हैं मेरी शुगर लेवल अभी कितना आता है। इसके पहले एक स्ट्रिप लगा लेते हैं और देख रहे हैं कितना मेहनत कर रहे हैं आप लोगों के लिए। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर कर दे। बहुत मेहनत कर रहे हैं, सारा चीज़ आपके लिए कर रहे हैं, बार बार प्रिक कर रहे हैं, सारा चीज़ आप लोगों के लिए कर रहे हैं, ठीक है। तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, ठीक है। ये तैयार हो गया है। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दे, क्योंकि इस चैनल में आपको इस तरह के वीडियोस मिलते रहेंगे, ठीक है। तो आइए चेक करके देखते हैं। और ये देखिए, तो आप देखिए 119 आया है दो काला जामुन खा के। तो आप देख सकते हैं कि मेरी शुगर लेवल उतना नहीं बढ़ा है। तो कई बार बढ़ता है, कई बार नहीं बढ़ता है, बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। हो सकता है कि इसमें इतना कार्बोहाइड्रेट ना हो, ठीक है। इसकी क्या रीज़न है मुझे खुद नहीं पता। हो सकता है कि आपकी ये ग्लूकोमीटर की रीडिंग सही नहीं हो। ज़्यादातर समय ग्लूकोमीटर की रीडिंग जो है वो सही नहीं आता है, ठीक है। आप देख सकते हैं 119 आया है दो काला जामुन खा के। ये देखिए, आप लोग भी ये टेस्ट करके देख सकते हैं, लेकिन ये टेस्ट आपको करना है तो बिना किसी दवाई के करिए और फिर आपको पता चलेगा कि आपकी शुगर लेवल कितना है, ठीक है। दो काला जामुन खा के बिना किसी दवाई के, ना आयुर्वेदिक ना एलोपैथिक, मेरा शुगर रीडिंग आया है 119, 119। आप लोग ये टेस्ट करके बताइए आपकी शुगर लेवल कितना आया है। मुझे पूरा यकीन है अभी भी कि मुझे अभी तक डायबिटीज़ नहीं है। हो सकता है कि मुझे प्री डायबिटीज़ हो गया हो, हो सकता है कि इंसुलिन रेजिस्टेंस हो गया हो, लेकिन डायबिटीज़ तो नहीं है, इतना मैं 100% आपको कह सकता हूँ। बहुत जल्दी एक एच बी वन सी का टेस्ट करके भी आपको बता देंगे और दिखा भी देंगे, ठीक है। तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए, बहुत मेहनत कर रहे हैं आप लोगों के लिए ताकि आप अपना डायबिटीज़ रिवर्स कर सके। और इस तरह के खाना आप लोग ना खाएं, कभी कभार खाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जिस तरह से मैं रोज़ खा रहा हूँ आप लोग बिल्कुल ना खाएं, ठीक है। वीडियो को शेयर ज़रूर करिए, लोगों तक पहुंचाइए ये वीडियो, क्योंकि ये वीडियो जो है बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है और हर वीडियो में कुछ ना कुछ अच्छा इन्फॉर्मेशन आप लोग को देने की कोशिश करता हूँ। तो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूँगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।